हेलो जी, नमस्ते, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, welcome on my channel triple two tarot readings. और आज हम रीडिंग करेंगे weekly reading for all the zodiac sign. आप लोगों के लिए ये वाला हफ्ता, ये वाला वीक कैसा रहेगा, प्रेडिक्शन क्या रहेगी, मैसेजेस आप लोगों के लिए क्या है, क्या गाइडेंस है, आपके लिए क्या हो रहा है, क्या न्यू बिगनिंग हो सकती है। हम लोग यहाँ पे इस वीक में सोलर इक्लिप्स से गुजरेंगे जो कि बहुत बड़ी बिग चेंजेस लेके आएगा। चाहे वो आपकी लाइफ में आपकी पर्सनल ग्रोथ होगी, आपकी प्रोफेशनल ग्रोथ हो सकती है, आपके कैरियर में, अबंडेंस में, आपकी सक्सेस लाइफ में, आपकी फेमस लाइफ आपकी हो सकती है, पॉपुलर हो सकते हैं, आप कोई क्रिएटिव काम कर रहे हैं, क्रिएटिव प्रोजेक्ट्स हो सकते हैं, बिजनेस में आपको कोई अपहीवल मिल सकते हैं, या अगर आपकी कोई जॉब चल रही है उसमें कोई अपॉर्चुनिटीज़, कोई चीज़ें आ सकती हैं। पर्सनल लाइफ में, प्रोफेशनल लाइफ में, रोमांटिक लाइफ में भी चीज़ें चेंज होंगी। तो डिपेंड करता है कि आपकी लाइफ में क्या चीज़ें अफेक्ट हो रही हैं। स्पेशली ये अफेक्ट करेगा लिब्रा को, एरीज को, और यहाँ पे होगा कैंसर और विर्गो भी हो सकते हैं, और Gemini भी हो सकते हैं, Capricorn को भी अफेक्ट होगा। ये चीज़ें आपकी लाइफ में ज़्यादा चेंजेस आएंगी, ठीक है। इन इन ज़ोडिएक साइन को डिपेंड करता है कि आपकी कहाँ पे हैं ये प्लेसमेंट्स। अगर आप एस्ट्रोलॉजी को फॉलो करते हैं तो आपने इन ज़ोडिएक साइन की प्लेसमेंट्स को देखना है कि ये कहाँ पे हैं आपके बर्थ चार्ट में। लेकिन अगर आप सिर्फ ज़ोडिएक साइन को फॉलो करते हैं तो हो सकता है आपको ये चेंजेस फील हों, और हो सकता है बिल्कुल ना फील हो, क्योंकि हो सकता है किसी और एरिया में आपकी लाइफ में पर्सनल बर्थ चार्ट में ये चीज़ें अफेक्ट हो रही हैं। बट we will see ये नेक्स्ट सिक्स मंथ्स तक इसका अफेक्ट रहेगा बाय the way. तो आप देख लें अब आपकी लाइफ में क्या अवेयरनेस आती है। कोई चीज़ अगर आपको ऑलरेडी गाइड हो रही है, इंट्यूशन आपके बता रहे हैं कि आपको ये चीज़ करनी चाहिए, this is your time. ये नेक्स्ट सिक्स मंथ्स तक उसका एक गोल बनाएं, उस पर प्रोजेक्ट, उस चीज़ पर काम करें, फिर उसका आप रिजल्ट देखिएगा। चीज़ों को स्लो एंड स्टडी विन करने की कोशिश करें। किसी लोगों के लिए कुछ चीज़ें जल्दी फास्ट होना शुरू होंगी, कुछ लोगों के लिए चीज़ें स्लो डाउन हो जाएंगी। तो डिपेंड करता है कि आपकी सिचुएशन क्या है लाइफ में और कहाँ चल रही है। तो स्टार्ट करते हैं आज की रीडिंग। आ, मैं मिलूंगी आपसे आपकी रीडिंग पे आपके ज़ोडिएक साइन के लिहाज से, ठीक है। आपने क्या करना है, वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलना है। कमेंट पे अपना फीडबैक आप ज़रूर देंगे और आप मुझे बताएंगे कि इस सोलर इक्लिप्स की वजह से आपको ऑलरेडी, क्योंकि होता है ना प्री शेडो में आपको वो चीज़ें फील हो रही होती हैं, तो आपकी लाइफ में क्या चल रहा है, आपको क्या, किस एरिया में आपको ये चीज़ें फील हो रही हैं, अफेक्ट हो रहा है आपकी लाइफ में। और हो सकता है मैं आपको गाइडेंस दूँ उसमें, या हो सकता है आपके लिए कोई एडवाइस हो, कोई मैसेज हो। स्टार्ट करते हैं आज की रीडिंग। मैं मिलूंगी आपसे आपकी रीडिंग पे। हेलो जी, सबसे पहले Aries, Leo, Sagittarius, आप लोगों के लिए देख लेते हैं कि ये वाला वीक कैसा रहेगा और आपकी एनर्जी क्या होगी, ओवरऑल थीम क्या है आपकी, उसके बाद हम देखते हैं आगे। आ, आप हो सकता है वन टू थ्री नंबर बहुत ज़्यादा देख रहे हैं इस पैटर्न में, तो इसका मतलब ये है कि आपके लिए न्यू बिगिनिंग, न्यू स्टार्ट होने वाला है। किसी न किसी चीज़ में आप कुछ नया भी स्टार्ट करने वाले हैं, या आपके माइंड में कोई आइडिया आ सकते हैं। Let's see, seek the truth. अच्छा, कोई ट्रूथ आपको इस वीक में रिवील होगा, या आपको आ, सच को जानने की ज़रूरत है। ब्लॉसम, कोई गुड न्यूज़ भी मिल सकती है आपको। शाइन, या क्रिएटिव लोगों के लिए बहुत अच्छा टाइम है, आप किसी चीज़ में शाइन भी कर सकते हैं, सेंटर ऑफ the attention भी किसी जगह पे हो सकते हैं, या आपको आपकी हेल्थ में इंप्रूवमेंट भी यहाँ पे नज़र आ रही है कुछ लोगों के लिए। You will be fine, you will be happy.
और जो काम आप कर रहे हैं उसमें आपको सक्सेसफुल फील होगा या कोई आपको प्रोजेक्ट ऐसा मिल सकता है जिसमें आप काफ़ी एक्साइटेड होंगे अपने आप को करने में। तो ऐसा लग रहा है आप में से काफ़ी सारे लोग सरेंडर भी कर रहे हैं चीज़ों को, ठीक है? तो जितना आप सरेंडर करेंगे उतना आप ब्लॉसम होंगे। चीज़ें आपको ऑटोमेटिकली जो चीज़ लेस है कि आपकी किस्मत में आपको लिखी है, डेस्टिनी में लिखी है, आपको वो चीज़ आपको मिलेगी। यहाँ पे सीकिंग द ट्रूथ है, ठीक है? तो हो सकता है आप Gemini के साथ डील कर रहे हैं, सैजिटेरियस, स्कॉर्पियो या लियो के साथ, या आप खुद हैं फायर साइन में से। लेकिन यहाँ पे कुछ है, किसी कोई चीज़ सच सामने आएगा आपको, किसी का सच रिवील होगा, कोई आपसे बात करेगा या ऑटोमेटिकली आपके अंदर ये अवेयरनेस आएगी कि आपके लिए सही पाथ क्या है, आपके लिए गाइडेंस क्या है। लेकिन आपने इंट्यूशन को ट्रस्ट करना है, जो चीज़ आपको बताई जा रही है उस पर आप ट्रस्ट करेंगे तो वो पाथ आपके लिए आ, आपको सक्सेस दे सकता है, आपको खुशी दे सकता है, उस पर आप हैप्पी भी हो सकते हैं, ठीक है। लेट से उस पाथ पे आप शाइन कर सकते हैं, उस पाथ पे आप सक्सेसफुल हो सकते हैं। या चीज़ आप कोई चीज़ आपकी आपके इंट्यूशन आपको बोल रहे हैं कि ये चीज़ करनी चाहिए, इसमें फ़ायदा होगा, इसमें बेनिफिट होगा, तो वो देख लीजिएगा आप। अगर आप कर, कर सकते हैं तो इट्स अ गुड टाइम, उसमें चीज़ में हो सकता है आपको सक्सेस मिले। But let's see the star, या ओके डेफिनेटली आपके लिए कोई इस वीक में king of pentacles, high priestess, nine of pentacles, eight of cups, ace of swords, या किसी के बारे में सच आपको पता चलेगा। Look at this, king and queen of pentacles and temperance. तो ये उन लोगों की लाइफ है जो कमेंट में भी टाइप करते रहते हैं और उनकी लाइफ में डेफिनेटली यहाँ पे बोरियत चल रही है, कोई प्रोग्रेस नहीं है, कोई चेंज नहीं आ रहा, ये उन लोगों की लाइफ में है। तो ये जो सोलर इक्लिप्स है आपको नज़र आ रहा है यहाँ पे, इट्स अ सन, ये जो सोलर इक्लिप्स है ये चीज़ आपको एक्टिवेट करेगा, सीक द ट्रूथ के क्या चीज़ आपकी लाइफ में स्पार्क लेके आ सकती है, क्या चीज़ आपको खुश करती है, आपकी विश क्या है, आपका पर्पस क्या है, सोल पर्पस क्या है, क्रिएटिव पर्पस क्या है, ड्रीम पर्पस क्या है, आपका ड्रीम क्या है, उस पर उस पर एक्ट करना है आपने, अपनी लिसन, अपने इंट्यूशन को सुनना है, आपकी सोल जो आपको कह रही है उसको फॉलो करें, उस पाथ को फॉलो करें। हो सकता है उसी में ही आपको क्लैरिटी मिलेगी, उसी में आपको खुशी मिलेगी, उसी में आपको सक्सेस मिलेगी। अच्छा, एक और चीज़ है यहाँ पे, आ, उन लोगों के लिए जैसे मैं कह रही थी आपकी कोई विश पूरी हो सकती है, ठीक है। आप काफ़ी अरसे से किसी चीज़ के लिए प्रे कर रहे थे, विश कर रहे थे, वो वो विश आपकी पूरी हो सकती है। जैसे मैंने कहा आपको कोई क्लैरिटी मिल सकती है, किसी का सच आपके सामने आ सकता है, एक्सपोज हो सकता है, या इन अ गुड सेंस भी ये चीज़ आ सकती है। आपके आपको किसी के कम्युनिकेशन का वेट था तो फाइनली ये जो आपका सब्र का फल है उसका रिजल्ट आपको नज़र आएगा। इस इंसान से आपको मैसेज मिलेगा, या जिसका भी आपको जिस मैसेज का भी वेट था, आ, यहाँ पे पीस का पैगाम है इस मैसेज में, यहाँ पे कम्युनिकेशन है, यहाँ पे हीलिंग है, आप दोनों के दरमियान में हो सकती है, चीज़ें सॉल्व हो सकती हैं क्योंकि यहाँ पे किंग और क्वीन ऑफ पेंटिकल्स है। तो हो सकता है आप दोनों हस्बैंड वाइफ हैं, जो लोग मैरिड हैं मैं उनकी बात कर रही हूँ, हस्बैंड वाइफ हैं या आप सिंगल हैं तो हो सकता है ये आपका क्रश है, जो आप में इतनी हिम्मत आ सकती है कि आप इस इंसान को अप्रोच करें, ये हो सकता है, ठीक है। और चीज़ें आपकी लक में हो सकती हैं। यहाँ पे बैठे रहने से, वेट करने से, अपना टाइम वेस्ट करने से तो कुछ नहीं होगा, उस इंसान को तो कभी नहीं पता चलेगा। या ये भी हो सकता है जिस इंसान का आपको इंतज़ार था फाइनली वो इंसान आ जाएगा। हाई प्रिस्टिस और एट ऑफ कप्स, आपको लगा था ये चीज़ काम नहीं करेगी, तो लेट्स से आपका कोई ऐसा काम था जिसमें आपको लग रहा था ये काम नहीं होगा, तो वो काम at at a time and time पे आपको सरप्राइज़ कर सकता है, या ऐसा रिलेशनशिप या ऐसी सिचुएशन जिसमें आपको लग रहा था इसमें कोई रिजल्ट नहीं है, अब कुछ नहीं होगा क्योंकि आप दोनों बात नहीं कर रहे थे, या इस इंसान ने कभी आपको बात नहीं की, इस इंसान ने कभी एक्सप्रेस नहीं किया, हो सकता है आपने किया, आप वेट कर रहे थे और आपको लगा ऐसा नहीं हो सकता, आ, मुझे तो नहीं लगता कि ये इंसान कभी आएगा, ये बात करेगा, एक्सप्रेस करेगा, या ये इंसान you know या मुझे पसंद करता होगा, शायद ये भी आपके माइंड में हो क्योंकि आपको लगेगा कि ये इंसान काफ़ी लेट से आप इस इंसान को पेडेस्टल पे पुट कर रहे हो, आपको लगता है कि ये हो ही नहीं सकता कि ये इंसान मुझे लाइक करे, मुझे पसंद करे, मुझे ऑफ़र करे, क्योंकि हो सकता है आप दोनों में एज गैप है या फाइनेंशियल डिफरेंस है, नाइन ऑफ पेंटिकल्स, ये इंसान सक्सेसफुल है, आप दोनों भी हो सकते हैं, ठीक है। तो आप सरप्राइज़ हो जाएंगे क्योंकि यूनिवर्स का कोई और ही प्लान है आपके लिए, ठीक है। या आपकी विश लेट से कोई चीज़ ऐसी है जिसमें आपको कोई चीज़ ऐसी है जो आपको छोड़ छोड़नी पड़ेगी, लेकिन उस छोड़ने के बाद जो आपकी किस्मत में जो चीज़ आपको मिली है उसकी रिप्लेसमेंट में आपको कुछ और अच्छा मिलने वाला है। एक मतलब यूनिवर्स की तरफ से आपको कोई गुड न्यूज़ मिल सकती है। यहाँ पे रिश्तों में डेवलपमेंट हो रही है, ठीक है। जो लोग सिंगल है मैं उनकी बात कर रही हूँ, उनकी शादी में डेवलपमेंट हो सकती है, रिश्तों में डेवलपमेंट हो सकती है, कोई ऐसा काम जो अटका हुआ था वो दोबारा चीज़ें सॉल्व हो सकती हैं, लेट से आप दोनों में सॉल्व हो सकती हैं, अगर आप दोनों एक दूसरे को पसंद करते थे तो वो सॉल्व हो सकती है, बात आगे बढ़ सकती है। आ, अगर कोई बात नहीं कर रहा था तो वो करेगा, उस चीज़ में आपको मूवमेंट नज़र आएगी या आपको करनी चाहिए, क्योंकि आप शायद ये वेट कर रहे हो कि ये इंसान को ऊपर से पता चल जाएगा या इलाम हो जाएगा, ऐसा नहीं होगा जब तक आप बोलेंगे नहीं, अपनी चुप्पी नहीं तोड़ेंगे अपनी। अगर आपने कर दिया है तो आप इस इंसान का वेट करें, तो आप वेट करें, अगर किस्मत पे होगा तो ये इंसान ज़रूर मिलेगा आपको। और वेट करना लोगों से बर्दाश्त नहीं होता, क्योंकि जो चीज़ देखें ना, जो आपकी किस्मत में नसीब में लिखी है वही मिलेगी आपको। अगर ये इंसान डेस्टिनी में है तो आपका पेशेंस आपको रिजल्ट देगा और मिलेगा, कुछ लोगों को इसी वीक में मिलेगा। आप काफ़ी अरसे से वेट कर रहे थे, काफ़ी अरसे से चीज़ों को प्रे कर रहे थे, आप आ, मांग रहे थे इस चीज़ को, और फाइनली अब ये चीज़ आपको खुशी देगी। गुड न्यूज़ है, इट्स अ गुड न्यूज़। ये जो आप लोगों के लिए ये वाला वीक है वो बहुत अच्छा रहने वाला है। काफ़ी सारी चीज़ें आपको होती हुई नज़र आएंगी, आपकी आपको रास्ते नज़र आएंगे, आपको आइडियाज़ आपके माइंड में आएंगे, आप अपने कैरियर पाथ को कैसे चेंज कर सकते हैं, अपने आप को हील कैसे कर सकते हैं, अपनी हेल्थ पे कैसे फोकस कर सकते हैं, अपने कैरियर में आपको किस पाथ पे जाना चाहिए। जिन लोग जो लोग लेट्स से स्टडी करके बैठे हैं, जॉब का वेट कर रहे हैं, उन लोगों के लिए कोई अपॉर्चुनिटी आ सकती है, कोई फेवर कर सकता है, कोई आपको गाइड कर सकता है, ठीक है, ये भी हो सकता है। तो हो सकता है किसी गुड न्यूज़ का आपको इंतज़ार था, किसी लेटर का, किसी न्यूज़ का, मेल का वेट था, और वो आ जाएगी। And it's a good news, क्योंकि कुछ लोगों के लिए फाइनेंशियल गुड न्यूज़ है, आपको बेनिफिट होगा।
फाइनेंसेस में, आपके करियर में, अपॉर्चुनिटीज़ में, ठीक है। ये गुड न्यूज़ है। और जो सिंगल है, मैंने जैसे कहा, रिश्तों में आपकी कोई डेवलपमेंट हो सकती है, बात आगे बढ़ सकती है, किसी को आप पसंद करते थे, उस उन आप दोनों में कोई हलचल हो सकती है, मूवमेंट आ सकती है। आ, और मुझे लगता है आप हो सकता है पाइसिस एक्वेरियस के साथ डील कर रहे हैं, या यहाँ पे हैवी अर्थ साइन है, Taurus Virgo Capricorn हो सकता है, लियो हो सकता है वो इंसान, ठीक है, सैजिटेरियस हो सकता है। आप अगर लियो सैजिटेरियस हैं तो ये आपके लिए गुड न्यूज़ हो सकती है, एरीज हो सकते हैं आप तो, फायर साइन डेफिनेटली। तो बहुत सारी चीज़ें आपको इस वीक में क्लियर नज़र आएंगी। आ, आपको फाइनली नज़र आएगा क्या चीज़ आपके लिए बेस्ट है, क्या चीज़ आपके लिए ठीक है, क्या चीज़ आपके लिए ठीक नहीं है, कौन सा रास्ता आपके लिए ठीक है, कौन सा रास्ता ठीक नहीं है, कौन सा पर्सन आपके लिए ठीक है, कौन सा पर्सन ठीक नहीं है। हो सकता है एट आपने किसी चीज़ में उम्मीद खो दी थी, होप खो दी थी, आपको लगता था अब ये चीज़ नहीं होगी, मेरी ये विश कभी पूरी नहीं होगी, या ये चीज़ मुझे नहीं मिलेगी। Who knows, God का कोई और ही प्लान है आपके लिए। You will be happy and you will be surprised इस वीक। हो सकता है जो चीज़, कुछ चीज़ें ऐसी भी हैं जो आपको नज़र नहीं आ रही, ऊपर वाला जानता है कि ये सब की चीज़ें क्यों हो रही हैं आपकी लाइफ में और उसकी बदले में आपको क्या मिलेगा और कब मिलेगा। It's only the divine timing with high priestess और हाँ स्टार कार्ड। तो जो काफ़ी सारे लोग फिर मुझसे पूछते हैं कमेंट में कब, मुझे नहीं पता कब, कोई भी आपको नहीं बता सकता कब। मैं सिर्फ आपको बता सकती हूँ कि ये चीज़ इस वीक में हो सकती है या इस मंथ में हो सकती है या इन स्टार्स जब अलाइन करेंगे या इस टाइम पीरियड में हो सकती है, विंटर में, सीज़न में, ये चीज़ ना, ये चीज़ मैं आपको बता सकती हूँ। मैं आपको कोई एग्जैक्ट आपको टाइमिंग नहीं बता सकता, ठीक है ना। तो मेरे से आके ऐसे ही जो है ना बच्चों वाली बातें ना किया करें प्लीज़। अपने माइंड को ज़रा ग्रो अप करें। अगर आप स्पेशली इस तरह के चैनल्स पे हैं या आप अपने माइंड पे हैं तो इस तरह की आप एनर्जी में रहेंगे तो फिर आपकी लाइफ में क्या ग्रोथ क्या आएगी, चेंज कब आएगा। सो, ये उन लोगों के लिए है जो ऊपर वाले का वेट कर रहे हैं। अगर आप इस तरह की एनर्जी में हैं, आपको लगता है कि ऊपर से कोई मिरेकल होगा और ऊपर से कोई चीज़ें आपके लिए चेंज होंगी, हील होंगी, आप आगे बढ़ेंगे, तो फिर वेट करते रहें, क्योंकि आपको फिर सब्र से काम लेना पड़ेगा। चीज़ें फिर ऊपर वाले की मर्ज़ी से होंगी और जब होंगी तो तब तक आपको वेट करना पड़ेगा, चाहे आपको पसंद हो या फिर नापसंद हो। लेकिन जो चीज़ें आपके कंट्रोल में है वो चीज़ मैंने आपको बता दी है। अपनी हेल्थ पे फोकस करें, अपनी क्रिएटिविटी पे फोकस करें, अपनी लाइफ में स्पार्क लेके आएँ, बोरियत से अपने आप को निकालें और जो करियर की अपॉर्चुनिटीज़ आ रही हैं उसमें देखें कि आप चीज़ क्या कर सकते हैं, कहाँ पे आप शाइन कर सकते हैं, ब्लॉसम कर सकते हैं। और अगर आप ऑलरेडी कर रहे थे तो उसमें आपको बेनिफिट होगा, उसमें आपको रिजल्ट नज़र आएंगे। तो ये इस वीक की आपकी जो है मुझे रीडिंग नज़र आ रही है। कोई न्यूज़ भी आपको मिल सकती है, कोई मोहब्बत का पैगाम, कोई लेट से पीस का पैगाम, किसी के साथ हारमोनी, किसी के साथ बैलेंस, किसी के साथ कोई इशू था तो वो रिजॉल्व हो सकता है आपके लिए, ठीक है। इस वीक में मुझे ये चीज़ नज़र आ रही है। या कोई ऐसा काम जो आपको लगता था नहीं होगा, अब वो हो सकता है। अचानक कोई चीज़ आपको सरप्राइज़ भी कर सकती है, अचानक आपकी विश आपके सामने आके खड़ी हो जाएगी और आप यकीन भी नहीं करेंगे। इट्स या कोई ट्रूथ आपके सामने आएगा किसी का। अब ये ट्रूथ आपको किस रास्ते पे लेके जाता है वो डिपेंड करता है कि कौन से रास्ते पे आपको लेके जा रहा है। तो ये आपकी रीडिंग है, मैं मिलूंगी नेक्स्ट रीडिंग में। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। जी नेक्स्ट है Pisces Cancer Scorpio. आप लोगों के लिए देख लेते हैं ये वाला वीक कैसा रहेगा, थीम क्या है आपके लिए। इस ट्वेल्व ट्वेल्व हो सकता है आप ये नंबर बहुत ज़्यादा देख रहे हैं, one two one two twelve twelve. We have something strengthening bond, we have a shine, And opportunity beckons. Okay, आपकी जो ओवरऑल इस वीक की जो थीम है उसमें कोई चीज़ ऐसी हो सकती है जिसमें आप लेके कुछ चीज़ों को डिसअपॉइंट हो सकते हैं। आप पास्ट वाली चीज़ों के बारे में सोच रहे हैं, जो चीज़ नहीं हुई, जो चीज़ खो गई, जो चीज़ हाथ से निकल गई, उन चीज़ों के बारे में आप ज़्यादा सोचेंगे, ना कि उन चीज़ों के बारे में जो आपके लिए न्यू बिगनिंग स्टार्ट हो रही है या आपके लिए कोई नया रास्ता खुल रहा है आपके लिए, या आप अभी भी चीज़ों को चेंज कर सकते हैं। आपके हाथ में है ये चीज़ें, आपकी डेस्टिनी आपके हाथ में, आपके कंट्रोल में है कि अभी भी आप बहुत सारी चीज़ों को चेंज कर सकते हैं, लेकिन आप पास्ट वाली चीज़ों में ज़्यादा हैं, ठीक है। रिग्रेट कर रहे हैं चीज़ों को, खोई हुई चीज़ों को, पास्ट वाली चीज़ों को, जो गलतियाँ हुई उनके बारे में ज़्यादा सोच रहे हैं। अब टाइम आ गया है कि आप अपने फ्यूचर के बारे में सोचें, आगे सोचें, आप अब रास्ते में आगे चलें, स्ट्रेंथनिंग द बॉन्ड, चीज़ों को रास्ते, द लाइफ गोज़ ऑन, ठीक है, द लाइफ गोज़ ऑन, चाहे कुछ भी हो जाए लाइफ गोज़ ऑन। तो आप उन चीज़ों, पास्ट वाली चीज़ों को आप चेंज नहीं कर सकते, आप पास्ट में नहीं जा सकते। हाँ, रिग्रेट हो सकता है, पछतावा हो सकता है, उसको चेंज करने के लिए चीज़ों को सही तरीके से करें, हैंडल करें, डील करें, ताकि आप बाद में आगे रिग्रेट ना कर सकें। यहाँ पे कोई चीज़ ऐसी भी है जो आपको एक शाइनिंग अपॉर्चुनिटी मिल सकती है कैरियर में, न्यू जॉब, अपनी चीज़ों को एक्सप्लोर करें, एक्सप्रेस करें अपने आप को। यहाँ पे ये सन है तो कोई चीज़ आपको गुड न्यूज़ आपके कैरियर में मिल सकती है, आपको कोई आइडिया मिल सकता है कि मुझे ये चीज़ करनी चाहिए जिससे आ, मुझे लॉस ना हो, मुझे फाइनेंशियल लॉस ना हो। या रिलेशनशिप वाइज में हो सकता है कि आपने जो गलतियाँ पहले की थी अब मत कीजिएगा, क्योंकि हो सकता है कोई चीज़ आपको कोई गुड न्यूज़ मिल सकती है, आप अपने अंदर वो चेंज, चेंज, चेंजेस लेके आ सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि आप किसी और में चीज़ों को फिक्स करें, अपने अंदर देखें आपको क्या चाहिए। विद द सन कार्ड यहाँ पे हो सकता है आप लियो के साथ डील कर रहे हैं, अर्थ साइन के साथ या वाटर साइन के साथ, कोई और भी हो सकता है, ज़रूरी नहीं है कि ये आप हैं, आम, वो लोग, कोई और इंसान भी हो सकता है जो आपको आगे बढ़ता हुआ देख रहा है और इस इंसान को लगता है कि गलती हो गई, आम, और इस इंसान को पछतावा हो सकता है, ठीक है, रिग्रेट हो सकता है कि उन्होंने गलती की, आपको समझने में, अंडरस्टैंड करने में, माफ़ी मांगना हो सकता है ये इंसान करे, मांगे या आए आपके पास। लेकिन आप में से काफ़ी सारे लोग इस इंसान को रिग्रेट है कि आप आगे बढ़ रहे हो, और या काफ़ी सारे लोग, ज़रूरी नहीं है कि रिलेशनशिप वाइज बहुत सारे लोग जिनको आप पीछे छोड़ चुके हैं वो हो सकता है रिग्रेट कर रहे हैं, अम, या आपको आगे बढ़ना चाहिए क्योंकि आप कब तक इस सिचुएशन में रहेंगे। अ, जो चीज़ आपके लिए वर्क नहीं करी कुछ और चीज़ ट्राई करें, ये भी आपके लिए मैसेज है। अपने आप को शाइन करें, ब्लॉसम करें, अपने आप को एक्सप्रेस करें। ट्रिपल फोर आप हो सकते हैं, आप एंजल नंबर बहुत देख रहे हैं, you are the water sign, आप काफ़ी इंट्यूटिव हैं, आप लोग काफ़ी स्पिरिचुअल हो सकते हैं, तो आपको काफ़ी सारे, एक रास्ता काम नहीं किया तो दूसरे पे करें, एक चीज़ आपके लिए वर्क नहीं करी तो दूसरे पे करें, ये चीज़, ये आपके लिए मैसेज है। इसी के साथ आपका बॉन्ड भी स्ट्रेंथन हो रहा है, जिसकी वजह से जो पास्ट वाले लोग हैं जिन्होंने आपको सही तरीके से ट्रीट नहीं किया, आम, या आप काफ़ी खुश हो रहे हैं, आप काफ़ी खुश हैं, हैप्पी हैं अपनी लाइफ में, इन लोगों को रिग्रेट हो रहा है। या किसी के साथ आपका बॉन्ड इस वीक काफ़ी स्ट्रांग हो सकता है, या कोई न्यू पाथ पे आप जा सकते हैं, न्यू रिलेशनशिप में, या कोई चीज़ न्यू आपकी लाइफ में एंटर हो रही है जिसकी वजह से आपका जो पास्ट वाली चीज़ें हैं वो बोरियत है या जो रिग्रेट है वो ख़त्म हो जाएगा। You will be happy again. और हेल्थ पे भी फोकस करें, अपनी हेल्थ पे please. Let's see, um, Four of Swords, Hmm. Four of Pentacles, yes, four, four, four. Another four, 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 yes. Six of Wands. We have a Ten of Pentacles reverse. Seven of Pentacles, Five of Cups. Yeah, कोई ऐसा इंसान है जिसको रिग्रेट हो रहा है कि थ्री ऑफ कप्स, या ये फ्रेंड्स भी हो सकते हैं, या ऐसे लोग हो, फैमिली के मेंबर भी हो सकते हैं। Um, या समबडी इज कमिंग। इसकी हम बाद में बात करेंगे, पहले हम इसकी बात कर लेते हैं। आप हो सकता है कैंसर के साथ डील कर रहे हैं, आप लियो के साथ डील कर रहे हैं, यहाँ पे अर्थ साइन है स्ट्रांगली, um, और वाटर साइन, अर्थ साइन भी हो सकता है, और एयर साइन में अगर हम देखें तो हो सकता है कि लिब्रा हो, एक्वेरियस और एरीज और स्कॉर्पियो भी है जिनके साथ आप डील कर रहे हैं, या सैजिटेरियस। अच्छा लिसन, एक चीज़ तो यहाँ पे बहुत क्लियर है, आ, आप इस वीक में काफ़ी सारी चीज़ें ऐसी हैं जिनको आप, मैंने जैसे कहा, जितना आप चीज़ों के बारे में सोचेंगे, जितना आप उन चीज़ों के बारे में रो रहे हैं कि ये चीज़ नहीं हुई, मुझे ये चीज़ नहीं मिली, या ये मेरे तरफ इंसान क्यों नहीं आ रहा। देखें, बच्चा कोई नहीं होता आजकल, ठीक है, कोई बच्चा नहीं होता आजकल, सबको पता होता है, लड़कियां हैं या लड़के हैं, मर्द हैं या औरतें हैं। आम, आपने अपना एक टाइम किसी पे लगाया है, आपने अपनी एनर्जी किसी पे लगाई है, वो इंसान आपको एफर्ट नहीं दे रहा, वो इंसान, हो सकता है वहाँ पे रीज़न हो सकती है, हो सकता है ये इंसान थर्ड पार्टी में है, यहाँ पे फैमिली इन्वॉल्व है, या इंसान, इस इंसान की फैमिली इन्वॉल्व है, थर्ड पार्टी इन्वॉल्व है, ठीक है, वो इस इंसान की अपनी मजबूरी है, वो इंसान के अपना, इस इंसान का अपना मसला है, या आपकी, आप दोनों की फैमिलीज नहीं मान रही, ठीक है, जो भी वजह थी। लेकिन आप कब तक इस सिचुएशन में बैठे रहेंगे, रोते रहेंगे और उन पास्ट वाली चीज़ों के बारे में सोचते रहेंगे जो आपके लिए नहीं हो रही। तो ये जो सोलर इक्लिप्स आ रहा है, क्योंकि it's a Leo, it's a sun, जो ये सोलर इक्लिप्स आ रहा है ये आपकी लाइफ में चीज़ों को एक्टिवेट कर देगा कि अब अपना टाइम वेस्ट करना, आप जब तक वेट करते रहेंगे, क्यों आप किसी पे अपना टाइम वेस्ट कर रहे हैं किसी के लिए विद द सेवन ऑफ पेंटिकल्स के आज ये इंसान आएगा, कल आएगा, सात महीने हो गए, साल हो गया, सात साल हो गए, चार साल हो गए, पाँच साल हो गए, ठीक है, it's time to move forward. अच्छा, अब ये रिलेशनशिप की बात भी हो सकती है या आपके करियर की बात भी हो सकती है। आप टाइम वेस्ट कर रहे हैं अपना, you wasting your time. हर महीने, हर महीने, हर, हर हफ्ते, हर यू नो वीक या, या लेट से हर साल आप कह लें, आप एक, एक ऐसी अपॉर्चुनिटी का वेट करें कि चीज़ें चेंज होंगी। चीज़ें चेंज नहीं होंगी, आप अपनी लाइफ को खुद चेंज करेंगे, कोई और ऊपर से आएगा नहीं आपको देगा। एस ऑफ पेंटिकल आपको वो चीज़ खुद ढूंढनी पड़ेगी, खुद क्रिएट करनी पड़ेगी, या आपको ऐसी फील्ड में जाना पड़ेगा जो चीज़ आपको खुश नहीं कर रही है, जहाँ पे आप खुश नहीं हैं, सेटिस्फाइड नहीं हैं, जहाँ पे आपको ऐसी जॉब कर रहे हैं, आप वर्क प्लेस पे हैं जहाँ पे आपको डिपेंडेंट है, आपको फाइनेंशियल स्टेबिलिटी नहीं मिल रही, उसमें कोई फ़ायदा नहीं है, उसमें कोई खुशी नहीं है, उसमें कोई सक्सेस नहीं है।
It's like you wasting your time. आप वहाँ पे टाइम भी वेस्ट कर रहे हैं और अपना पैसा भी वेस्ट कर रहे हैं। So it's time to stay से टेक एक्शन, क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा है with the tower and eight of cups कोई चीज़ आप इस वीक में रियलाइज़ करेंगे, चाहे वो इमोशनल आपके अंदर अवेयरनेस आ रही है कि ये चीज़ मुझे इनफ इज़ इनफ, ये चीज़ें मुझे अब नहीं करनी, मुझे यहाँ पे इन चीज़ों के, इस चीज़ को आपको छोड़ना ही पड़ेगा, आपको छोड़ना ही पड़ेगा। छोड़ेंगे तो चीज़ आएगी, छोड़ेंगे कोई चीज़ को लेट गो करेंगे, चाहे वो इसी इंसान का इंतज़ार है, आपको लेट गो करें उस इंसान के पास 24 घंटे उसके साथ ऑब्सेस्ड होके वेट करके, क्योंकि मैं जब कमेंट्स रीड करती हूँ मुझे पता है आपकी एनर्जी है, आप चाहे यहाँ पे जो भी कमेंट कर लें, आप जो भी कर लें, आप किसी के साथ ऑब्सेस्ड हैं, आप किसी को देख रहे हैं, किसी का वेट कर रहे हैं, किसी को स्पाई कर रहे हैं, स्टॉक कर रहे हैं, आप उस इंसान का वेट कर रहे हैं, उसके लिए रो रहे हैं, परेशान हैं, टेंशन में हैं, वो आगे बढ़ रहा है, वो खुश है लाइफ में, वो किसी और के साथ है। जब वो किसी और के साथ खुश और हैप्पी है और वो आगे बढ़ रहा है तो आपको क्या आ रहा है? आप अपनी लाइफ में क्यों स्टक हैं? Why are you wasting your time? किसी ऐसे इंसान पे कि या ऐसा इंसान जो आपको ये बार बार एक वादा कर रहा है, बोल रहा है कि मैं छोड़ दूंगा इस चीज़ को, मैं थर्ड पार्टी को छोड़ दूंगा, मैं इसको छोड़ दूंगा, मैं उसको छोड़ दूंगा, वेयर इज़ द एक्शन? तो ये इस वीक में आपको चीज़ें रियलाइज़ होंगी, क्योंकि आप, मैं खुद वाटर साइन हूँ, मैं इसलिए आपके साथ यहाँ पे बहुत ही सीधे तरीके से आपसे बात कर रही हूँ, क्योंकि मुझे पता है कि आप लोग इमोशनल होते हैं, आप लोग क्लिंगी होते हैं, आप लोग चीज़ों के साथ ऑब्सेस्ड हो जाते हैं, अटैच हो जाते हैं। ये आपकी अटैचमेंट है, ये आपका लव नहीं है, इट्स अ अटैचमेंट जिससे आप निकलना नहीं चाह रहे। आपको ये लगता है कि जितना टाइम आपने इस, इस सिचुएशन पे, इस इंसान पे स्पेंड किया है, वही चीज़ आपको मिले। हो सकता है वो चीज़ आपके लिए ना हो, फिर क्या करेंगे आप? एक, एक चीज़ आपकी किस्मत में नहीं है, एक चीज़ है, एक चीज़ आपको लग रहा है कि वो इंसान कोई एफर्ट नहीं कर रहा, एक चीज़ है जो छोड़ के चला गया लेट से, एक वो इंसान है जो शादी नहीं कर रहा या आपको फ्रेंड जोन में पुट कर रहा है या आपके लिए एफर्ट नहीं कर रहा। Why are you wasting your time? तो ये चीज़ें आपको अवेकन होंगी। अच्छा, यहाँ पे आ, आपकी ये हो सकता है कि आपने आ, जिन लोगों को छोड़ा है, ठीक है, लेट से पास्ट के फ्रेंड्स हैं, फैमिली मेम्बर, मैं फैमिली और फ्रेंड्स की बात कर रही हूँ, जिन लोगों को आपने छोड़ा है या आप नहीं छोड़ पा रहे, आपको पता है कि वो टॉक्सिक लोग हैं, आपको पता है कि वो आपको हर्ट कर रहे हैं, बट you are still attach. क्यों? वाई? आपको लगता है कि शायद वो ठीक हो जाएंगे, आपको लगता है कि शायद कभी उनको आपकी कदर होगी। आप अपने साथ गलत कर रहे हैं। You are, you are the reason, don't blame anybody. तो शायद इसलिए शायद आ, मुझे बड़ा ट्रिगर होता है जब लोग कहते हैं ना कि भाई वाटर साइन बड़े विक्टिम मेंटालिटी में होते हैं, तो it's, it's true, it's true, क्योंकि आप किसी, आप विक्टिम मेंटालिटी में नहीं हो सकते खुद। आपको खुद अपने अकल आनी चाहिए, आपको खुद समझ आनी चाहिए कि आपकी लाइफ में क्या हो रहा है। आप विक्टिम प्ले करना बंद कर दें। It's a victim mentality with Pisces, Cancer, Scorpio. आपके हाथ में है चीज़, आप चीज़ों को चेंज कर सकते हैं। पास्ट वाली चीज़ों को आप नहीं चेंज कर सकते, आप अब चीज़ों को चेंज कर सकते हैं। आप अपने एटीट्यूड को चेंज करें, आप अपने लाइफ को चेंज करें, आप चीज़ों को सही तरीके से करें, क्यों नहीं होंगी आपकी फेवर में? जस्ट लेट मी नो। क्योंकि कोई चीज़ें ऐसी हैं जो आप खुद विक्टिम मेंटालिटी में, आप खुद अटैच हैं, फिर आप कहते हैं अगले बंदे को ब्लेम करेंगे या किसी और को ब्लेम करेंगे, कुछ नहीं होगा। मुझे भी ब्लेम कर लें, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मेरा काम यहाँ पे रीडिंग करना, मैं आपको बता रही हूँ कि अपनी आंखें खोलें इससे पहले कि आपकी लाइफ, आप अपना टाइम वेस्ट कर रहे हैं। You are wasting your time, move on.
फ्रॉम ऐसी ऐसी चीज़ों में मूव ऑन करें जो आपके लिए न्यू बिगिनिंग लेके आ रही हैं। अपने आप को फ्री करें, अपनी सोल को फ्री करें, अपने हार्ट को फ्री करें, अपने माइंड को फ्री करें, टॉक्सिसिटी से फ्री करें, टॉक्सिक लोगों, फ्रेंड्स और रिलेशनशिप से फ्री करें, ठीक है। आ, या ये भी हो सकता है प्रेशर में आके, फोर्सेस में आके चीज़ों को मत करें, बाद में उसका रिग्रेट आपको बाद में होगा, पछतावा होगा, ठीक है। पीपल प्लीजिंग में आके लोगों को खुश करना, दोस्तों को खुश करना, फैमिली को खुश करना, किस किस को खुश करेंगे? अपने आप को तो करें, अपने बारे में तो सोचें। So this is the thing, ये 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 आपका कर्मा है और आपको ये चीज़ें आप सीख, जब तक आप नहीं सीखेंगे आप इसी तरह से रिग्रेट करेंगे, लॉस्ट होगा आ, और इसी तरह से चीज़ें। लेकिन आप में से काफ़ी सारे मुझे लगता है सोलर एक्लिप्स ये जो आने वाला है, ये इस इसी वीक में जो होने वाला है, ये काफ़ी सारी चीज़ें आपकी लाइफ में लेके आएगा। और जिन लोगों ने आपकी कदर नहीं की वो लोग खुद वापस आएंगे, वो खुद आपसे माफ़ी मांगेंगे, खुद आपसे बात करेंगे और आप आगे बढ़ेंगे, क्योंकि ऐसे लोग अब आपको देख रहे हैं कि आप आगे बढ़ रहे हो, आपको इनकी परवाह नहीं है, आप जिस तरह पहले थे वैसे हो नहीं, आपके आपके अंदर चेंज आएगा। लेकिन जो लोग नहीं समझ रहे, अभी तक स्टिल अटके हुए हैं, अटैच्ड हैं चीज़ों के साथ, पास्ट के साथ, जिसके साथ ब्रेकअप हो गया, जिसने छोड़ दिया, या कोई मुझसे बात नहीं कर रहा। देखें आजकल के दौर में कोई पागल नहीं है, कोई बच्चा नहीं है, कोई बच्चा बच्ची नहीं है, हर किसी के हाथ में, इवन बच्चों के हाथ में भी मोबाइल है, हर कोई आपसे बात कर सकता है, कॉन्टैक्ट कर सकता है। कोई अगर आपको इग्नोर कर रहा है, अवॉइड कर रहा है, या आपको सही तरीके से बात नहीं कर रहा, आपके साथ गेम्स खेल रहा है, आपको ये बोल रहा है फैमिली नहीं मान रही, ये नहीं मान रहा, वो नहीं मान रहा, आपको समझ जाना चाहिए कि this person is not putting the effort. आप जब तक बातों पे बिलीव करेंगे, you don't waste your time. और कैरियर वाइज भी मैं आपको कह रही हूँ, आप अपना टाइम वेस्ट कर रहे हैं, अपनी अपॉर्चुनिटीज़ को वेस्ट कर रहे हैं। आप बहुत सारी चीज़ें कर सकते हैं लेकिन आप नहीं कर रहे, क्योंकि आप डिपेंडेंट हो सकते हैं या आप चीज़ों को छोड़ नहीं पा रहे। आप जिस जिस सिचुएशन में हैं आपको लगता है कि ये हो जाएगी, कभी हालात ठीक हो जाएंगे, ऐसा नहीं होगा। कभी हालात ठीक होंगे तो फिर वो टाइम पे होंगे। अच्छा, यहाँ पे कुछ मूवमेंट आपके लिए नज़र आ रही है। मेंटल, जैसे मैंने कहा कोई पीस आ रहा है किसी सिचुएशन के साथ, आप मेंटल पीस बनाएंगे, चीज़ों को let go करेंगे। अगर आपकी कोई हेल्थ का इशू था तो वो आपकी हेल्थ मुझे यहाँ पे इंप्रूव होती हुई नज़र आ रही है। चीज़ें आगे बढ़ती हुई डेफिनेटली नज़र आ रही हैं आपके लिए, अगर आप अपने माइंड से और अपने होशो हवास में आके चीज़ों को करेंगे। यहाँ पे जैसे मैंने कहा, अगर आपने काफ़ी अरसे से किसी को छोड़ चुके थे, ये वो इंसान आए दोबारा ट्राई करने की कोशिश करेगा, आपकी लाइफ में घुसने की कोशिश करेगा। या ये भी हो सकता है कि आप आगे बढ़ रहे हैं तो बहुत सारे लोग आपके पास से आने की कोशिश करेंगे और you know reconciliation करने की कोशिश करेंगे, बट मुझे ऐसा लगता है आप आगे बढ़ रहे हैं। Look at this, you are moving forward, six of wands, six of swords, आप आगे बढ़ रहे हैं, आप आप सिचुएशन के साथ पीस कर रहे हैं। या हो सकता है आप किसी को माफ़ कर दें, हो सकता है आप चीज़ों को let go कर दें, हो सकता है आप इस इंसान के साथ वो वो बात कर लें जो आपको क्लोजर चाहिए था, माफ़ी चाहिए थी, ठीक है। जिस चीज़ का आपको इंतज़ार था, जिस मैसेज का आपको इंतज़ार था, पीस और हार्मनी आप दोनों के दरमियान में हो सकती है लेट से। लेकिन ये उसी वक्त होगी जब आप अपने माइंड से निकालेंगे, जब आप अटैचमेंट से निकलेंगे, जब आप ये मुसलसल एक ऑब्सेशन के साथ बैठे रहेंगे, ये चीज़ें कभी प्रोग्रेस नहीं करती। और कुछ लोगों के लिए let go करना पड़ेगा आपको। हो सकता है जो चीज़ आपकी किस्मत में नहीं है, नहीं हुई, नहीं मिली पास्ट में, उन चीज़ों को अब सोचने का फ़ायदा नहीं है, आगे बढ़ें क्योंकि आपकी लाइफ में न्यू अपॉर्चुनिटीज़ आ रही हैं। हो सकता है न्यू पर्सन is coming, कुछ लोगों के लिए you will meet somebody new.
कोई चीज़ न्यू चेंजेस आपकी लाइफ में आ रही हैं, आप लाइफ में आगे बढ़ें। Turn your back on the past, ये आपका सबसे बड़ा मैसेज है इस इस वीक का, ठीक है। और ये भी हो सकता है कि किसी ने आपके साथ बहुत गलत किया तो वो बहुत गलत किया, आपको बहुत हर्ट किया, आ, तो वो इंसान भी वापस आ सकता है माफ़ी मांगने के लिए। अब डिपेंड करता है कि आप उस इंसान को माफ़ करते हैं, री एंट्री देते हैं या आगे बढ़ते हैं, अपना पीसफुल आगे चीज़ों को आगे बढ़ते हैं, किसी और को चूज़ करते हैं, किसी और पाथ को चूज़ करते हैं, वो आप पे डिपेंड करता है। और इस पाइल में, इस वीक में आपको काफ़ी सारी चीज़ें अपनी क्रिएटिविटी में भी शायद आपको नज़र आएगा। कोई ऐसा पाथ चूज़ करें जिसमें आपको सक्सेस हो, आपको खुशी मिले, आपको अबंडेंस मिले, टाइम भी आप उसमें अपना वेस्ट ना करें। और आपको हो सकता है कहीं ट्रैवल के बारे में भी आप सोच रहे हैं तो वो वो वीज़ा भी अप्रूव हो सकता है, उन लोगों के लिए डेवलपमेंट हो सकती है अगर आप सोच रहे हैं तो। लेकिन अदरवाइज़ पास्ट में रहेंगे, पास्ट वाली चीज़ों के बारे में सोचेंगे, लॉस्ट के बारे में सोचेंगे, मैंने ये किया था, मुझे ये नहीं करना चाहिए था, वो गुजर गया, उसका आप कोई फ़ायदा नहीं है। मूव फॉरवर्ड। जी नेक्स्ट है Gemini Libra Aquarius, आप लोगों के लिए देख लेते हैं ये वाला वीक कैसा रहेगा, ओवरऑल थीम क्या है आपके वीक की और एनर्जी क्या रहेगी। So we have a feeling alone, spread your wings. जो नेक्स्ट फुल मून आने वाला है, जो अक्टूबर में होगा, जो फुल मून, ठीक है, उसके बाद आपकी ये जो लोनलीनेस है, जो अकेलापन है, वो दूर होगा। अगर आप लोनली फील कर रहे हैं इस वक्त, तो जो फुल मून के बाद आपको एनर्जी चेंज होती हुई नजर आएगी, रास्ते आपके लिए खुलते हुए नजर आएंगे, आपको ड्रीम्स भी आ रहे होंगे, उस प्लीज़ अपने ड्रीम्स को अटेंशन दीजिए, या आपको इंट्यूटिवली ऊपर वाले की तरफ से कोई गाइडेंस मिल रही है, ठीक है, लाइट आपको मिल रही है कि क्या क्या आपको करना चाहिए, कोई रास्ता भी आपको नज़र आ सकता है किसी चीज़ का, स्प्रेड your wings, कि आपको आगे क्या करना है, किस तरह से इस सिचुएशन से निकलना है, ठीक है, वो आपके कंट्रोल में है ऑब्वियसली। अगर आप इस वक्त लोनली फील कर रहे हैं, सैड फील कर रहे हैं, स्ट्रेस फील कर रहे हैं, कोई टेंशन है, कोई ऐसी सिचुएशन है जिससे आपको लग रहा है कि आप इससे नहीं निकल सकते, आप निकल सकते हैं। आ, ये मेंटली आप इस इस सिचुएशन में हो सकते हैं या इमोशनली ब्लॉक्ड हो सकते हैं, ठीक है। लेकिन फुल मून के बाद जैसे मैंने कहा, इस इस मंथ में जो होगा अक्टूबर में, मूविंग ऑन, यस, जो आपको हेल्प करेगा चीज़ों को आगे बढ़ने में और चीज़ों को रिलीज़ करने में, ठीक है। या मुझे लगता है आप में से कुछ लोग इसी वीक आपकी कोई एनर्जी हो सकती है कि आप फाइनली रियलाइज़ करेंगे चीज़ों को आगे बढ़, मुझे लगता है आप आगे बढ़ेंगे, चीज़ों से मूव ऑन करेंगे, जो चीज़ें आपको टेंशन दे रही हैं, स्ट्रेस दे रही हैं, लोनली फील करवा रही हैं। कोई रिलेशनशिप भी ऐसा हो सकता है जिसमें आपको अनरिक्वाइटेड लव फील हो रहा है, आपको लगता है ये वन साइडेड है या अगला इंसान एफर्ट पुट नहीं कर रहा, तो हो सकता है आप इस सिचुएशन से मूव ऑन करने की कोशिश करें। या जैसे मैंने कहा, आपकी कोई भी इस वक्त कोई मेंटल हेल्थ इशू है या कोई भी ऐसा इशू है जिसमें आप स्टक हैं, आपको लगता है आप नहीं निकल सकते, नेक्स्ट ये जो फुल मून आएगा इस मंथ में, उसके बाद आप चीज़ों को मूव ऑन होता हुआ देखेंगे, चीज़ें बढ़ आगे आपके लिए मूवमेंट होगी, चीज़ों को आगे बढ़ता हुआ देखेंगे। बट I think कोई आपको मिस कर रहा है या आप किसी को मिस कर रहे हैं, ठीक है। आपको लगता है कि ये इंसान मूव ऑन कर रहा है या इस इंसान को स्ट्रेस है, ये इंसान काफ़ी लोनली फील कर रहा है, इनको लगता है आप आगे बढ़ रहे हो। तो इस वक्त नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन हो सकती है आपकी किसी के साथ, ठीक है। या ये भी हो सकता है आप फाइनली इस वीक में कोई चीज़ें ऐसी हैं जिनसे आप मूव ऑन करने की कोशिश करेंगे, आप आगे बढ़ेंगे। आप हो सकता है ज़्यादातर टाइम अलोन स्पेंड करेंगे या आपको खुद को काफ़ी लोनली फील हो रहा होगा, ठीक है। लेट्स से आप आइसोलेशन में हैं, फ्रेंड्स के साथ, लोगों के साथ उठना बैठना मिलना जुलना आपका बहुत कम है या ख़त्म हो गया, या आप फील नहीं करेंगे इस वीक में। बट लेट्स सी स्ट्रेंथ, या आपके लिए कोई टफ टाइम गुजर रहा है इस वक्त, डेफिनेटली फाइनेंशियल चीज़ें भी हो सकती हैं जिसकी वजह से आप टफ फील कर सकते हैं, या कोई चीज़ें हैं जो स्ट्रेंथ कार्ड जो जिसमें आपकी आपका टेस्ट है यूनिवर्स की तरफ से, आपकी स्ट्रेंथ आजमाई जा रही है, आपको चीज़ें मेंटली और इमोशनली आपको स्ट्रांग बना रही हैं। टू ऑफ वॉन्ड्स, या two of wands and two of wand दोनों दफ़ा आया, किंग ऑफ पेंटिकल्स। यस, ऐसा लग रहा है कि यहाँ पे spread your wings, proper planning की ज़रूरत है, चीज़ों को कैसे आगे हैंडल करना है, अपने फाइनेंसेस को कैसे बैलेंस में लेके आना है, ठीक है। आपको हो सकता है इस वीक में ये भी हो सकता है या तो फाइनेंशियल डिफ़िकल्टी होगी या आपको लॉस फील हो सकता है किसी चीज़ में। जैसे लेट से आप एक्सपेक्ट कर रहे थे चीज़ें वैसे नहीं हो रही या नहीं हुई, उन चीज़ों की वजह से आपको थोड़ा सा ये चीज़ें फील होंगी इस वीक में। लेकिन अभी भी उम्मीद है, होप है, हिम्मत रखिए, चीज़ें आपके लिए ठीक होती हुई नज़र आएंगी, आगे बढ़ती हुई नज़र आएंगी। लेकिन अभी जो है वो थोड़ा सा, या प्रिंसेस ऑफ पेंटिकल्स, कोई टफ सिचुएशन निकल रही है, लेकिन आप अभी भी निकल सकते हैं सिचुएशन से अगर आप हिम्मत से काम लें तो। लेकिन कुछ लोगों के लिए फुल मून के बाद आपको चीज़ें क्लियर होती हुई नज़र आएंगी। टेन ऑफ पेंटिकल्स, मैजिशियन, या कोई चीज़ें हैं जो आप मैनिफेस्ट कर रहे हैं, सेवन ऑफ वॉन्ड्स, या कोई आपको मैनिफेस्ट कर रहा है, आप दोनों के दरमियान में ब्लॉक एनर्जी है, सिक्स ऑफ सोर्ड्स और एस ऑफ कप, या न्यू बिगनिंग डेफिनेटली। कोई चीज़ ऐसी है जो आप न्यू मैनिफेस्ट कर रहे हैं, न्यू बिगनिंग आप मैनिफेस्ट करें, इलेवन इलेवन या वन वन आप नंबर बहुत देख रहे होंगे, इट्स अ न्यू बिगनिंग। तो कोई ऐसी चीज़ है जिसको आप मैनिफेस्ट कर रहे हैं, प्रे कर रहे हैं, विश कर रहे हैं और ऊपर वाले के हाथ में ये चीज़ है, लेकिन आप प्रे कर रहे हैं, आप विश कर रहे हैं कि चीज़ें ठीक हो जाएं। न्यू बिगनिंग का आपको वेट है, कोई न्यू अपॉर्चुनिटी आपको मिल सकती है, ठीक है, या आपके माइंड में कोई आइडिया आ सकता है क्योंकि कोई चीज़ आप कर सकते हैं। लेकिन अपनी एनर्जी को प्रोटेक्ट कीजिएगा, जो चीज़ आपकी लाइफ में हो रही है, निकल रही है, जो चीज़ आपके लिए ठीक नहीं है, लेट इट गो। क्योंकि इस वक्त आप look at this with the magician, इस वक्त uh, आप चीज़ों को फोर्स नहीं कर सकते। कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो आपके कंट्रोल में नहीं हैं, जो ऊपर वाले के कंट्रोल में है। So maybe you are praying for something. Family में uh, हो सकता है आप uh, आपकी अपनी हेल्थ ठीक नहीं है, किसी और की हेल्थ ठीक नहीं है, उनके लिए आप प्रे कर रहे हैं, ठीक है, ये चीज़ हो सकती है। या कुछ लोगों के लिए यहाँ पे बेबी की क्यों न्यूज़ हो सकती है, उस चीज़ के लिए आप प्रे कर रहे हैं, मैनिफेस्ट कर रहे हैं उन चीज़ों के लिए, ठीक है। और अभी चीज़ें जैसे आप चाह रहे हैं वैसे नहीं हो रही, यहाँ पे कोई ब्लॉकेज नज़र आ रहा है, लेकिन आप प्लीज़ अपने आप को इस टेंशन से, इन चीज़ों से रिलीज़ करें, तो it will happen, it will happen but in the future. मुझे लग रहा है कि चीज़ों को आ, सरेंडर करें, ठीक है। जो चीज़ें आपको शायद ये आपका टेस्ट है, आपके लिए कोई ऐसी चीज़ है जो जिससे आप गुजर रहे हैं, आपको मेंटली इमोशनली चीज़ों को स्ट्रॉन्ग करना है। एक और चीज़ यहाँ पे ट्रैवल नज़र आ रहा है, शायद आप कहीं ट्रैवल करें या आप सोच रहे हैं ट्रैवल करने का। न्यू अपॉर्चुनिटीज़ आ सकती हैं या आपके माइंड में कोई आइडिया आ सकता है कि आप करियर को कैसे फोकस कर सकते हैं। स्पेशली मैं उन लोगों की बात कर रही हूँ जो स्टूडेंट हैं या कोई इस वक्त लर्न कर रहे हैं कोई चीज़, कोई न्यू स्किल आप लर्न कर रहे हैं, कुछ नया काम भी आप स्टार्ट करेंगे जो आपको फ्यूचर में, अभी नहीं, आपकी मेहनत से, आपकी हार्डवर्क से फ्यूचर में आपको उसका बहुत रिजल्ट अच्छा मिलेगा, उसमें आपको सक्सेस मिलेगी, ठीक है, अभी नहीं फ्यूचर में। लेकिन अगर आप काफ़ी अरसे से कोई काम कर रहे थे उसको आप, उसकी प्रोग्रेस आपको नज़र आएगी। तो इस वीक में आपको फाइनेंशियल डेवलपमेंट, फाइनेंशियल जो है गेन हो सकता है, कोई बेनिफिट हो सकता है, आ, कोई फैमिली का कोई प्रॉपर्टी का, या कोई अगर आप ऑलरेडी कोई फैमिली बिजनेस कर रहे थे उन लोगों के लिए बेनिफिट है, फ्यूचर है में चीज़ें आपके लिए अच्छी होती हुई नज़र आ रही हैं। इसी वीक से आपको प्रोग्रेस नज़र आएगी, इसी वीक से हो सकता है आप कोई कोई इन्वेस्टमेंट भी करें, आप कोई चीज़ स्टार्ट भी करें जो आपको कल को बहुत फ्यूचर के लिए, आपके लिए, आपकी फैमिली के लिए, आपके बच्चों के लिए कल को बेनिफिट होगा अगर आप सिंगल हैं। आ, लेकिन अगर आप मैरिड भी हैं तब भी हो सकता है फ्यूचर के बारे में आप सोच रहे हैं, फ्यूचर की प्लानिंग या इन्वेस्टमेंट, उन चीज़ों के बारे में। आपको कोई इंपॉर्टेंट न्यूज़ या लेटर या मैसेज भी रिसीव हो सकता है इस मंथ, इसी वीक में, ठीक है। आ, कोई है ऐसा इंसान आ, जो आपको मिस कर रहा है, हो सकता है ये इंसान आपसे बात करना चाहता है, हो सकता है ये इंसान बिल्कुल न्यू बिगनिंग आपके साथ चाहता है, डिपेंड करता है कि ये कोई आपका फैमिली मेम्बर है या कोई फ्रेंड है या इवन लवर है, डिपेंड करता है। बट I think आपको डेफिनेटली इस वीक में कोई मैसेज, कोई कॉल, कोई न्यूज़ या कोई लेटर रिसीव होगा। आ, कोई हिम्मत कर रहा है, इस लग रहा है ये इंसान की एक अपनी एक जंग है, ये इंसान एक अपनी मुसलसल एक जंग में है कि आपसे कैसे बात करे, चीज़ों को कैसे सही करे, फिक्स करे आप दोनों के दरमियान में। तो हो सकता है या तो ये इंसान एनर्जेटिकली ब्लॉक है या लॉन्ग डिस्टेंस है या आप दोनों के दरमियान में बात नहीं हो रही। हो सकता है ये इंसान आपकी कोई मैसेज कॉल का वेट कर रहा है, आ, तो वो चीज़ भी है। चीज़ें फिक्स हो सकती हैं, अभी भी टाइम है। आ, या ये हो सकता है इंसान कोई प्लानिंग करो, डबल टू डबल वन आप बहुत देख रहे होंगे, ठीक है। मुझे लगता है कि चीज़ें आपकी फेवर में होना शुरू होंगी। फुल मून के बाद जो है वो आपको इस इस चीज़ में प्रोग्रेस नज़र आएगी जो भी आप स्टार्ट कर रहे हैं। आ, कोई चीज़ें ऐसी भी हैं जो आपको हिम्मत करनी है, आपको अपने लिए स्टैंड लेना है, आ, आपको खुद क्रिएट करनी है, ठीक है। हो सकता है आप एक ऐसे इन्वायरमेंट में हैं जहाँ पे आप जो चीज़ चाह रहे हैं वो आपकी फैमिली अपोज कर रही है, नहीं एक्सेप्ट कर रही, लेकिन आपको स्टैंड लेना पड़ेगा अपने लिए with the strength and seven wands, क्योंकि जो चीज़ें आप करना चाहते हैं शायद वो उस सिटी में, उस जगह पे पॉसिबल नहीं है। उसके लिए शायद आपको ट्रैवल करना पड़े, उसके लिए शायद आपको बाहर जाना पड़े। यहाँ पे आ, कोई जॉब इंटरव्यू, कोई टेस्ट या एग्ज़ाम भी हो सकता है, उसके लिए भी शायद आप इस वीक में कोई प्रिपरेशन कर रहे हैं या आप करें करना शुरू कर देंगे इस लेटर या न्यूज़ के बाद। ट्रैवल भी आ सकता है, ठीक है। या आप में से कुछ लोग कहीं शिफ्ट हो रहे हैं, ये चीज़ भी नज़र आ रही है। आप शायद, ठीक है, एज अ स्टूडेंट या जॉब के लिए आपको कहीं शिफ्ट भी होना पड़े, आ, या फैमिली भी हो सकती है, शायद आप कहीं शिफ्ट हो रहे हैं या आपकी लाइफ में कोई शिफ्टिंग का आ रहा है प्लान, या आप सोचेंगे इसी वीक से या इसी मंथ से, ठीक है। ओवरऑल जो आपकी एनर्जी नज़र आ रही है, मैंने आपसे कहा यहाँ पे मेंटल पीस की बहुत ज़रूरत है आपको। आप लोनली फील कर सकते हैं, कोई और कर रहा है, किसी को मिस भी कर सकते हैं आप चीज़ें। आप ये इस वक्त थोड़ा सा टफ टाइम है, लेकिन आप निकल जाएंगे इस सिचुएशन से।
ऊपर वाले की बेहतरी से, ऊपर वाले के करम से चीज़ें आपको रास्ता आपके लिए क्लियर होगा, कहाँ जाना है, किस तरफ करना है, कोई आइडिया आपके माइंड में आ सकता है, ठीक है, या कोई और इंसान भी कोई ऐसा हो सकता है जो ऑलरेडी स्टेबल है, वो आपको हेल्प कर सकता है, गाइड कर सकता है, वो भी आपके लिए बेनिफिट होगा। ऐसा इंसान जिसको, जिसके साथ आप ट्रस्ट कर सकें। तो कुछ नया अगर आप स्टार्ट कर रहे हैं, ख़रीद रहे हैं, परचेज़ कर रहे हैं, तो वो भी आपके लिए बेनिफिट होगा इस वीक के लिए, ठीक है। हो सकता है कोई चीज़ आप ख़रीद कर रहे हैं, परचेज़ कर रहे हैं, या आप कुछ नया स्टार्ट कर रहे हैं, उन लोगों के लिए ये वाला वीक बहुत अच्छा है। अच्छा, कुछ राइटिंग से कोई चीज़ आ रहा है, कोई शायद राइटिंग से कोई चीज़ अगर आप राइट करते हैं, लिखते हैं, या आप कुछ लिखना पढ़ना शुरू करेंगे, या आप किसी में अपनी रिसर्च कोई कर रहे हैं, या बिजनेस या वर्क में कोई रिलेटेड ऐसी चीज़ है जिसमें आपको कोई चीज़ें लिखना पड़े, एक्सप्रेस करना पड़े, उन लोगों के लिए बेनिफिट है। फैमिली में भी कोई इस वीक आपको कोई अच्छी गुड न्यूज़ या फैमिली में या गेट टुगेदर रियूनियन भी हो सकती है कहीं ना कहीं, ठीक है, जहाँ पे इन्वाइटेड होंगे सब, और तो हो सकता है आप वहाँ पे इन्वाइटेड हों। तो ये है इस वीक की आपकी रीडिंग। मैं मिलूँगी आपसे नेक्स्ट रीडिंग में। जी नेक्स्ट है Taurus Virgo Capricorn, आप लोगों के लिए देख लेते हैं ये वाला वीक कैसा रहेगा, ओवरऑल थीम क्या है आप लोगों के लिए। We have the seek. आप किसी स्पिरिचुअल अवेकनिंग से गुजर रहे हैं, ठीक है, इस वक्त थोड़ा सा आपको कोई लोनलीनेस भी फील हो सकती है, और मेडिटेशन, हीलिंग और अपनी हेल्थ पे ज़्यादा फोकस रहिएगा, ठीक है। कंट्रोल या चीज़ों को कंट्रोल करने की शायद आप कोशिश कर रहे हैं, या जो चीज़ें आप कंट्रोल कर रहे हैं वो आपके कंट्रोल में नहीं है। It's look like that. या तो कुछ चीज़ें आपके कंट्रोल में हैं, उनको कंट्रोल करें, जो चीज़ें कंट्रोल में हैं वो आपकी हेल्थ है, आपका माइंड है, आपकी मेडिटेशन है, हीलिंग है। जो लोनलीनेस आपको फील हो रही है वो नहीं होना चाहिए। जो चीज़ें आप कंट्रोल नहीं कर सकते वो ऊपर वाले के हाथ में है, ठीक है। जैसे लेट से आप किसी चीज़ के लिए प्रे कर रहे हैं, मैनिफेस्ट करें किसी चीज़ के लिए, आपको यूनिवर्स की तरफ से इस वीक में कोई गाइडेंस मिलेगी, मैसेजेस मिलेंगे, ठीक है। आ, अपने ड्रीम्स को आपने देखना है, सिंक्रोनिसिटीज़ जो आपके इर्द गिर्द चीज़ें चल रही हैं या आपकी इंट्यूशन आपको किसी चीज़ के बारे में बता रहे हैं, it's a good, it's definitely आपने उस चीज़ पर ट्रस्ट करना है जो चीज़ आपको गाइडेंस मिल रही है। इस वीक में हो सकता है आप थोड़ा सा अलोन टाइम भी स्पेंड करेंगे अपने वर्क से रिलेटेड या किसी चीज़ों से आप थोड़ा सा अलोन टाइम स्पेंड करेंगे, वहाँ पर आपको वो मैसेज, वो गाइडेंस मिलेगी, ठीक है। जब आप टाइम अलोन स्पेंड करेंगे कहीं पे भी नेचर में, या आप मेडिटेट करेंगे, हील करेंगे, प्रे करेंगे, जहाँ पे आप अपना अकेला टाइम, अलोन टाइम गुजारेंगे, वहाँ पे आपको बहुत सारी चीज़ें क्लियर होंगी, ठीक है। कोई चीज़ें ऐसी भी हैं जो आ, आप कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं, उनको कंट्रोल मत करें, शायद सरेंडर का टाइम आ गया है, या हो सकता है आ, अपने फ्यूचर को कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं, या अपने आप को कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं। Let it loose, let it free. और कोई चीज़ें ऐसी हैं जो आपके कंट्रोल में नहीं है, वो आउट ऑफ द नेचर है, कोर्स है, यूनिवर्स के हाथ में है वो चीज़ें, जो चीज़ें आपको मिलनी है। फुल मून तक हो सकता है आपको चीज़ें गाइडेंस मिल जाए, क्लैरिटी आपको नज़र आ जाए। कोई आपको कंट्रोल करने की भी कोशिश कर सकता है, ठीक है, या आप चीज़ों को कंट्रोल कर रहे हैं because you are earth sign, आप चाहते हैं कि हर चीज़ आपकी मर्ज़ी से हो, ऐसा नहीं हो सकता, it's not possible. तो इसलिए शायद आपको सरेंडर करना पड़ेगा, या आप अपने इमोशंस को कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं, अपनी फीलिंग्स को।
Let's see मज़ीद यहाँ पे देख लेते हैं इस वीक में आपको क्या होगा। Nine of wands, ten of swords, oh my god, the moon card, yes moon, moon, new moon और फुल मून काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा। किसी के साथ आपका कोई स्पिरिचुअल कनेक्शन भी चल रहा है, कोई आपसे बात नहीं कर रहा, या क्वीन ऑफ वांड्स, इंटरेस्टिंग। या तो आप किसी से कोई चीज़ छुपा रहे हैं या कोई आपसे कोई चीज़ छुपा रहा है। ये चीज़ भी हो सकती है कि आप अपने इमोशंस को कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं, आम, या कोई आपको कंट्रोल कर रहा है। और ये पास्ट से रिलेटेड हो सकता है, या आपके इमोशंस पास्ट के हैं, आपका डर, आपको खौफ, आपके पास्ट का एक्सपीरियंस, ये भी हो सकता है कि आपको आगे नहीं बढ़ने दे रहा, आपको टेंशन हो रही है, आप नाइन नाइन आप हो सकता है नंबर बहुत देख रहे हैं, ठीक है। हो सकता है आप किसी की तरफ यहाँ पे, अच्छा मैं उन लोगों की बात कर रही हूँ जो किसी की तरफ अट्रैक्टिव हो सकते हैं with the moon and queen of wands, लेकिन आप इस इंसान को बता नहीं आ रहे हैं, अपनी फीलिंग्स को छुपा रहे हैं, कंट्रोल कर रहे हैं। क्यों? पास्ट की वजह से। क्या आपको लगता है कि ये रिलेशनशिप नहीं चलेगा, या आपको लगता है कि ये इंसान आपको छोड़ देगा, ये इंसान आपको हर्ट करेगा, या ये भी हो सकता है कि आपका एक्स या आपके पास्ट में अभी तक वो इंसान आपके दिमाग में है जिसकी वजह से आप आगे नहीं बढ़ पा रहे, या वो इंसान आपको नहीं छोड़ पा रहा, ये लेट्स से जो भी है, इट्स अ पास्ट। आपके पास्ट के फेयर्स, ट्रॉमा आपको स्टॉप कर रहा है आगे बढ़ने से, लिमिटिंग बिलीफ, कोई चीज़ें ऐसी हैं जो आप करना चाह रहे हैं। Let's say with the queen of wands, आप अपनी लाइफ में आगे बढ़ना चाह रहे हैं, आप इंडिपेंडेंट होना चाह रहे हैं, कॉन्फिडेंट चीज़ों को एक्सप्रेस करना चाह रहे हैं, लेकिन कोई और है जो आपको कंट्रोल कर रहा है और आप कुछ नहीं कर सकते। शायद इस इंसान के प्रेशर में आप हो सकते हैं। सो लेट्स से ये आपकी मदर हो सकती हैं जो आपको प्रेशराइज कर रही हैं, कंट्रोल करने की कोशिश कर रही हैं आपकी लाइफ को, आपकी सिचुएशन को। और अगर आप मैरिड हैं, this could be, this woman could be your mother, ये ये वुमेन मदर हो सकती है या वाइफ हो सकती है। कुछ ना कुछ कंट्रोलिंग है यहाँ पे, कोई कंट्रोल करने की कोशिश कर रहा है। अगर आप सिंगल हैं तो ये आपका एक्स है, पास्ट पर्सन है, कोई मैन और वुमेन जो भी है, यहाँ पे मैन और वुमेन दोनों हैं, तो इस इंसान की वजह से ही वो डर, वो खौफ आपके अंदर अभी तक बैठा हुआ है। या ये भी हो सकता है कि आप अभी तक मूव ऑन नहीं किए इस सिचुएशन से, ये इंसान अभी भी आपकी लाइफ में प्रेजेंट है कहीं ना कहीं, या आपको कोई देख रहा है, स्पाई कर रहा है, स्टॉक कर रहा है, जिस डर है आपको कि भी, या फोर ऑफ सोर्ड्स, नहीं, इट्स अ हीलिंग। मुझे लगता है कि आपको हील करने की ज़रूरत है इस सिचुएशन को, जिसकी वजह से आप डिफेंसिव हो सकते हैं, आप आगे नहीं बढ़ पा रहे, आप एक्सप्रेस नहीं कर पा रहे, आप चीज़ों को कंट्रोल करना चाह रहे हैं। ये भी हो सकता है आप किसी को मिस कर रहे हों। Eight of pentacles, yes look at this. Work की भी टेंशन हो सकती है कुछ लोगों के लिए, बट ज़्यादातर वर्क वाली जगह नहीं लग रहा है, ऐसा लग रहा है कि कोई चीज़ है जो uh, आपको फिक्स करनी है, you are in the mid of it, ठीक है। अभी भी बहुत सारा काम पेंडिंग है, स्ट्रेस हो सकता है, यस, काम का भी हो सकता है, या that's you, king of pentacles, that's you, Taurus, Virgo, Capricorn. चीज़ों को बैलेंस करना, कंट्रोल करना, फिक्स करना, हर चीज़ आपकी मर्ज़ी से नहीं हो सकती है। शायद यही चीज़ आपको लूज़ कंट्रोल करना पड़ेगा, चीज़ों को लेट गो करना पड़ेगा। और with the king of pentacles and moon card, हो सकता है आप अपनी फीलिंग्स को एक्सप्रेस नहीं कर पा रहे, छुपा रहे हैं या हाइड कर रहे हैं, या ये भी हो सकता है कि आप भूल नहीं पा रहे इस इंसान को या मूव ऑन नहीं कर पा रहे, या ये इंसान आपसे बात नहीं कर रहा, लेकिन आप शो कर रहे हैं कि आपको फ़र्क नहीं पड़ता, बट आपको फ़र्क पड़ता है।
Just let's be honest, earth sign आपको पता है Capricorn, Taurus and Virgo, आपको फ़र्क पड़ता है ये इंसान आपसे बात नहीं कर रहा है, ये इंसान आपको हर्ट कर रहा है, या आप दोनों के दरमियान में लेट से ब्रेकअप हो गया, चीज़ें ख़त्म हो गई, आपको लोनलीनेस फील हो रही है, आप मिस कर रहे हैं, इस इंसान की वजह से हर्ट हो रहे हैं, या अभी भी आप इस इंसान से मूव ऑन नहीं कर पाए, अभी भी आप इस इंसान को छुप छुप के देख रहे हैं। Look at this, nine of wands and four of swords, अभी भी आप इस इंसान को मुड़ मुड़ के छुप छुप के देख रहे हैं कि क्या चल रहा है। तो हो, ये भी हो सकता है कि इस इंसान ने आपको घोस्ट किया है, कुछ लोगों के लिए किसी ने आपको घोस्ट किया है तो ये वो इंसान है, क्यों किया है, यही वजह है, पास्ट की वजह से, या कोई और यहाँ पे कोई चीज़ फोर्टी फोर्टी फोर फोर हो सकता है, आप देख रहे हो, ये हो सकता है कोई और इन्वॉल्व है, कोई चीज़ें ऐसी हैं जो छुपी हुई हैं आपको नहीं पता, ये भी हो सकता है शायद इस वजह से ये इंसान आपको आ, नहीं बता पा रहा, कुछ ना कुछ है जो ये इंसान आपसे छुपा रहा है या आप इस इंसान से छुपा रहे हैं। ये भी हो सकता है आप दोनों ही इंटरेस्टेड हैं और आप दोनों ही एक दूसरे से बात नहीं कर रहे कि पहले बात कौन करेगा, पहले you know, या हो सकता है आप फायर साइन के साथ डील कर रहे हैं या वाटर साइन के साथ, यहाँ पे एयर भी है बाय the way. लेकिन जो स्पेशल यहाँ पे साइन है वो लियो, सैजिटेरियस, Pisces, Cancer और स्कॉर्पियो है, और लिब्रा भी हो सकता है, सितंबर विर्गो हो सकता है, फोर वंस या अच्छा कुछ ये भी हो सकता है कि आप में से कुछ लोग ऐसे इंसान के साथ भी डील कर रहे हैं जो ऑलरेडी शायद रिलेशनशिप में है या थर्ड पार्टी में है, शायद इस वजह से, हम्म शायद थर्ड पार्टी है आप दोनों के दरमियान में, शायद इस वजह से ये इंसान आपको नहीं बता पा रहा, चीज़ों को छुपा रहा है, कंट्रोल कर रहा है। ये भी हो सकता है थर्ड पार्टी आपको कंट्रोल कर रही है, या थर्ड पार्टी इस इंसान को कंट्रोल कर रही है, ठीक है। यहाँ पे थर्ड पार्टी यहाँ पे फैमिली हो सकती है क्योंकि यहाँ पे फोर ऑफ वॉन्ड्स है, या तो फैमिली है, आ, उनकी फैमिली है, आपकी फैमिली है, या थर्ड पार्टी यहाँ पे फ्रेंड्स भी हो सकते हैं, ठीक है। वो इंसान इस इंसान को कंट्रोल करने की कोशिश करें कि ऐसा मत करो, ये नहीं करो, वो नहीं करो, या वर्क भी हो सकता है जिसकी वजह से इस इंसान पे काफ़ी प्रेशर है, ये इंसान वर्कaholic है, इस इंसान के पास इस डर है, कुछ ना कुछ डर है कि ये चीज़ नहीं होगी, पास्ट कितना जो है वो आगे नहीं बढ़ेगी या ख़त्म हो जाएगी या बात आगे नहीं बढ़ पाएगी। लेकिन ये जो भी इंसान है ये आपके बारे में डेफिनेटली महसूस कर रहा है। यहाँ पे डे ड्रीमिंग है, यहाँ पे सेवन ऑफ कप्स, काफ़ी ज़्यादा चीज़ें कंफ्यूज हैं, डिल्यूजनल हैं, आपको नहीं समझ आ रही है इंसान आपके बारे में क्या फील कर रहा है। कोई है जो आपसे कोई चीज़ छुपा रहा है या ये आप खुद हैं चीज़ों को कंट्रोल कर रहे हैं, छुपा रहे हैं, but look at the eyes. लेकिन आप दोनों की एक दूसरे पे नज़र हो सकती है, वेट कर रहे हैं कौन बात करेगा, लेकिन ऐसा लग रहा है कि ये इंसान छुप छुप के आपको कहीं ना कहीं देख रहा है, लेकिन बताना नहीं चाहता, आगे नहीं आना चाहता, डर है, खौफ है पास्ट का और चीज़ों का, थर्ड पार्टी का, यहाँ पे रिलेशनशिप का भी हो सकता है, ठीक है। ये वो इंसान है जो आप पे नज़र रखे हुए हैं। सीक्रेट भी, सीक्रेटली हो सकता है ये इंसान आपको स्पाई कर रहा है, चेक कर रहा है। आ, कुछ लोगों के लिए ये आप हस्बैंड वाइफ में थोड़ा सा डिफ़िकल्टी हो सकती है, ठीक है। लेट से किसी और की वजह से, किसी और की इंटरफेरेंस की वजह से, या फैमिली में कोई ऐसा इशू हो सकता है जिसमें आप दोनों एग्री नहीं कर रहे, आपको, या लेट से टेंशन या स्ट्रेस हो सकती है। लेकिन ओवरऑल ये वीक बाद में मैंने जैसे कहा चीज़ें ठीक हो जाएंगी, आपको थोड़ा सा अलोन टाइम चाहिए होगा, स्पेस चाहिए होगी, उसके बाद आप ठीक हो जाएंगे। लेकिन जैसे मैंने कहा कुछ लोगों के लिए पास्ट वाली एनर्जी आप नहीं मूव ऑन कर पा रहे, आप नहीं भूल पा रहे, आ, लेकिन एट the same time चीज़ें आपके कंट्रोल में नहीं हैं, आप वेट कर रहे हैं कि कब रीयूनियन होगी, रिकन्सिलिएशन होगी या बात होगी, या कब ये इंसान आपको अपनी फीलिंग एक्सप्रेस करेगा। तो ओवरऑल इस वीक की आपकी एनर्जी यही है कि या तो आप बहुत टेंशन और स्ट्रेस फील कर रहे हैं, अभी भी मूव ऑन नहीं कर पा रहे, कोई है जो चीज़ों को फिक्स करना चाहता है but it's in the mid. तो लेट्स से आपको कुछ और चाहिए, इस इंसान को कुछ और चाहिए, या कहीं ना कहीं किसी का इंटरफेरेंस या कंट्रोल है जो चीज़ें आगे नहीं बढ़ पा रही हैं। ओवरऑल यहाँ पे मुझे लग रहा है कि आपका टाइम ज़्यादातर वर्क पे रहेगा, वर्क पे भी फोकस रहेगा, but you will be missing, you will be thinking about this person, या जिस इंसान से आप पसंद करते हैं आप नहीं बता पा रहे, एक्सप्रेस नहीं कर पा रहे, या वो इंसान नहीं बता पा रहा है, ठीक है। अम, यहाँ पे एक और चीज़ भी आ रही है कि आप में से कुछ लोगों के लिए यहाँ पे, अम, शायद आपको कोई चीज़ एक्सपोज होगी इस इंसान के बारे में, ये इंसान आपसे कोई चीज़ छुपा रहा है, तो आप कुछ ना कुछ सुनेंगे इस इंसान से, इस इंसान के बारे में। ओवरऑल जो सिंगल है उन लोगों के लिए यहाँ पे नज़र आ रहा है कि कोई ना कोई ऐसी, अ, जैसे आपको टेंशन है, स्ट्रेस है, कब होगी, आप अपनी लाइफ को दूसरों के लाइफ के साथ कंपेयर कर रहे हैं कि आपकी शादी कब होगी लेट से, या कुछ ना कुछ है जो आप अपनी लाइफ को फ्रेंड्स के साथ या अपनी फैमिली में किसी के साथ कंपेयर करेंगे। देखें ये चीज़ आपके कंट्रोल में नहीं है, डोंट डू दैट। या आप जो सिंगल है मैं उनकी बात कर रही हूँ। वर्क से रिलेटेड भी जो आपका काम एक डेली रूटीन चल रही है वो आपकी चलेगी, थोड़ा सा अप्स एंड डाउन रहेंगे, मूड आपके डेफिनेटली यहाँ पे लग रहा है, टेंशन, स्ट्रेस और मूड स्विंग्स रह सकते हैं। आ, ये भी हो सकता है कि कोई सेलिब्रेशन भी है, किसी की शादी पे आप इनवाइटेड हो सकते हैं, या आ, आपकी फैमिली में ही किसी की शादी है या फ्रेंड्स की किसी शादी है, वहाँ पे भी आप इनवाइटेड होंगे, ठीक है, यू विल गो देयर। तो शायद हो सकता है आप इस इंसान को वहाँ देखें और बाद में फिर सारी मेमोरीज आपके बाद आपके माइंड में आ जाएंगी। या कुछ लोगों के लिए ये वो इंसान है जो आपको मिस कर रहा है, चीज़ें छुपा रहा है आपसे, I, I think you know. लेकिन इस वीक में ये चीज़ें चलती रहेंगी क्योंकि मुझे इस इंसान की तरफ से कोई मूवमेंट एक्शन नहीं नज़र आ रहा, बिकॉज स्टिल अभी ये चीज़ें पेंडिंग हैं, या अभी, अ, आप वेट कर रहे हैं, ये इंसान आपका वेट कर रहा है, या हो सकता है ये इंसान भी आपको पसंद करता है, बट कुछ ना कुछ है जो आप दोनों के दरमियान में इस वक्त चीज़ें आगे नहीं बढ़ रही, मूव नहीं हो रही, तो थोड़ा सा टाइम लगेगा। अम, ओवरऑल ये वीक जो है आपका, मैंने जैसे कहा, अ, गेट टुगेदर इवेंट्स और फंक्शंस और इस तरह की आपकी फैमिली में हो सकता है। अम, लेकिन जो लोग सिंगल हैं, चीज़ों को आप, क्योंकि आप अर्थ साइन हैं, आप ये चीज़ें छुपा रहे हैं, आप एक्सप्रेस नहीं कर रहे, so you will face this. आप ये लोनली चीज़ खुद फील करेंगे या एक्सप्रेस नहीं करेंगे, या ये इंसान भी आप ही की तरह सेम चीज़ों को छुपा रहा है, आप दोनों एक दूसरे को मिरर कर रहे हैं, ना आप बता रहे हैं ना वो इंसान बता रहा है, तो किसी ना किसी को तो बात करनी पड़ेगी, किसी ना किसी को तो फेस करना ही पड़ेगा, ठीक है। सो दैट्स योर रीडिंग। मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट रीडिंग में। लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब।